अगर तुम तुम्हारे फेवरेट गेम में हमेशा के लिए फंस जाओ तो तुम क्या करोगे? क्या तुम उस गेम के विलन बनोगे या उस गेम के हीरो बनोगे? वेल, यही स्टोरी है हमारे मेन कैरेक्टर की जिसने डिसाइड किया कि वो उस गेम का विलन बनेगा। मैंने इस एनिमे का पहला एपिसोड पहले ही कवर कर लिया है तो अगर तुमने वो नहीं देखा है तो तुम जाके उसे देख सकते हो। मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में और यहाँ पे I card में भी दे दूंगा। और अब हम स्टार्ट करते हैं इस एपिसोड को। नाबिर और आइंस एनफीरियर के साथ चलते रहते हैं बाकी सब पार्टी मेंबर्स के साथ उसकी हेल्प करने के लिए। तभी ही वहां पे वो लोग बातें करते हैं ड्रैगन्स के बारे में कि जो सामने वाला पहाड़ है उसके आसपास ड्रैगन्स रहते हैं। ये सुन के आइंस कहता है कि जो गेम वो खेलता था उस गेम में भी ड्रैगन्स बहुत इंपॉर्टेंट होते थे, तो उसे थोड़ा केयरफुल रहना चाहिए इन ड्रैगन से। उसके बाद वो लोग आगे आगे बढ़ते रहते हैं और तब वो लोग एक विलेज के पास पहुंचते हैं, जो विलेज असल में निफीरियर के पहचान वाला विलेज होता है। लेकिन वो लोग देखते हैं कि यहाँ पे लोगों ने बैरिकेड कर दिया होता है हर चीज को। तो वो लोग थोड़ा पास जब पहुंचते हैं तो देखते हैं कि विलेज में आसपास गॉब्लिन्स होते हैं। तो उन्हें लगता है कि गॉब्लिन्स आखिर कर क्या रहे हैं। तो फिर हमारे पार्टी मेंबर्स इन गॉब्लिन्स को देख के रेडी होते हैं बैटल करने के लिए। लेकिन तभी ही उन गॉब्लिन्स के पीछे से आती है एनरी, जो कि होती है निफीरियर की दोस्त, और ये वही लड़की है जिसका हेल्प आइंस ने स्टार्टिंग में किया था। तो फिर उसके बाद एनरी और निफीरियर दोनों ही रूम में बैठ के बातें करते रहते हैं। निफीरियर बातों बातों में एनरी से कहता है कि तुम्हारी उम्र हो गई है शादी करने की, तो क्या हम शादी कर ले? लेकिन इस बात पे एनरी इतना ध्यान देती नहीं है क्योंकि वो थोड़ी उदास होती है क्योंकि उसके पेरेंट्स की डेथ हो गई होती है। तो वो कहती है कि ये सब जो गॉब्लिन्स है ये सब आइंस सामा की वजह से आए हुए हैं यहाँ पे। तो निफीरियर उससे पूछता है कि आइंस सामा कौन है, तो वो कहती है उनके साथ अल्बेडो नाम की एक लड़की थी और उन्होंने मुझे एक रेड पोशन दिया था। तो ये सब बात सुन के निफीरियर समझ जाता है कि मोमोन ही आइंस है। तो वो आइंस के पास जाता है और उनको thank you कहता है और कहता है कि मैं जानता हूं कि आप ही मोमोन हो और आप ही आइंस हो जिसने ये विलेज को बचाया था, तो मैं आपको thanks बोलना चाहता हूँ। ये सुन के पहले तो आइंस इसकी बात मानता नहीं है, वो कहता है मैं तो आइंस हूं ही नहीं। लेकिन बाद में वो, वो बोलता है कि अच्छा ठीक है, तुम्हें ये बात पता है तो तुम किसी और को मत बताओ, सिर्फ तुम्हारे तक ही रखो ये बात। उसके बाद वो लोग निफीरियर की हेल्प करने के लिए अपने एक्सपीडिशन पे आगे बढ़ते हैं। तो वो लोग एक जंगल के पास पहुंचते हैं जहां पे निफीरियर कहता है कि इस जंगल में एक गार्डियन रहता है जिसे वाइस किंग कहते हैं और वो बहुत ही पावरफुल है, तो हमें थोड़ा केयरफुल रहना पड़ेगा यहाँ पे। तो ये सुन के आइंस थोड़ा खुश हो जाता है, वो कहता है ठीक है मैं इससे लड़ लूंगा, तब तक तुम लोग अपना काम शुरू रखो। असल में आइंस को लगता है कि ये क्रीचर जो होगा वो बहुत पावरफुल होगा, तो वो अपनी पावर उसके ऊपर यूज करने की सोचता है। तो वहीं पे आइंस बुलाता है ऑरा को और ऑरा वहां पे आके वो क्रीचर को ढूंढ के आइंस के पास लेके आती है। लेकिन जब आइंस इस क्रीचर को देखता है तो वो पहचान जाता है कि ये तो एक हैमस्टर है और इसमें इतनी ताकत है भी नहीं। तो ये देख के वो थोड़ा उदास हो जाता है। तो वो क्रीचर आइंस को बोलता है क्या हुआ, तुम मुझ पे हमला नहीं करोगे क्या, तुम डर गए मुझे देख के? तो आइंस बोलता है रुक जाओ मैं तुम पे हमला करने वाला हूँ। तो आइंस सबसे कम लेवल वाला स्पेल यूज करता है उसके ऊपर और वही स्पेल यूज करने के बाद वो हैमस्टर आइंस से माफी मांगता है और कहता है प्लीज मुझे मत मारो। उसके बाद आइंस बोलता है कि ये क्रीचर अब से मेरा पेट है और मैंने इसे टेम कर लिया है। ऐसा बोल के वो लोग उनका एक्सपीडिशन कंप्लीट कर देते हैं। तभी ही निफीरियर आइंस को बोलता है कि अगर तुम इस क्रीचर को यहाँ से लेके चले जाओगे तो, तो जो पास में जो विलेज है जहाँ पे एनरी रहती है वहां पे आसपास के मॉन्स्टर हमला करना शुरू कर देंगे। तो आइंस कहता है तुम्हें टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, जब तक मैं यहाँ पे हूँ तब तक ऐसा कुछ नहीं होगा। उसके बाद वो लोग एक्सपीडिशन कंप्लीट करने के बाद निफीरियर की हेल्प करते हैं सब सामान रखने में। तभी निफीरियर देखता है कि उसके रूम में वो मेंढक जैसे शक्ल वाली बंदी रहती है। ये देख के वो थोड़ा डर जाता है। फिर निफीरियर क्लेमेंटाइन को बोलता है कि अभी दुकान बंद है, तुम कल सुबह आना। तो क्लेमेंटाइन हंसते हुए बोलती है मैं दुकान में कुछ सामान लेने नहीं आई हूँ, मैं तुझे लेने आई हूँ। तो ये सुन के निफिरियर के साथ जो उसके एडवेंचरस रहते हैं, वो क्लेमेंटाइन पे अटैक करने का सोचते हैं और वो लोग कहते हैं कि निफिरियर तुम यहाँ से भाग जाओ। लेकिन तभी बादाम जैसी शक्ल वाला आदमी उनके पीछे खड़ा हो जाता है और बोलता है, ये मैं नहीं होने दूँगा। उसके अगले समय हमें दिखाते हैं कि आइंस हैम्पशायर के ऊपर टाउन में चलता रहता है और वो तभी ही निफीरियर की ग्रैंड मॉम से मिलता है और तभी उसकी ग्रैंड मॉम उससे कहती है कि तुम तो वही हो ना जो मेरे ग्रैंड चाइल्ड के साथ गए थे यहाँ पे एडवेंचर पे उसकी हेल्प करने। तो वो कहता है हाँ। तो उसके बाद आइंस उसकी ग्रैंड मॉम को लेके उसके शॉप पे जाता है उसका पैसा कलेक्ट करने के लिए। लेकिन तभी वो लोग देखते हैं कि शॉप पे कुछ तो खतरनाक हुआ होता है। तो आइंस फटाक से अंदर के रूम में जाता है और देखता है कि जो भी उसके साथ वाले एडवेंचरस थे वो सब खत्म हो गए रहते हैं। ये देख के आइंस को बहुत गुस्सा आता है और फिर उसके बाद आइंस निफीरियर की ग्रैंड मॉम से बोलता है कि तुम्हारे ग्रैंड चाइल्ड का तो किडनैप हो चुका है, तो अगर तुम चाहो तो मैं उसे जाके बचा सकता हूँ, लेकिन उसके लिए तुम्हें मुझे खरीदना पड़ेगा और मैं बहुत महँगा एडवेंचरर हूँ। तो वो कहती है कि तुम्हें क्या चाहिए? तो आइंस बोलता है तुम्हारे पास जो भी है वो सब तुम्हें मुझे देना पड़ेगा। ये सुन के उसकी ग्रैंड मॉम बोलती है ठीक है मुझे चलेगा, लेकिन तुम्हें मेरे ग्रैंड चाइल्ड को बचा के लाना ही पड़ेगा। उसके बाद आइंस नाबेर के साथ अपने आप को रूम में लॉक कर लेता है और बोलता है कि अभी हम इन्हें कैसे ढूंढेंगे, उसका मेरे पास एक बहुत अच्छा सोल्यूशन है। ये जो बंदे थे उन लोगों ने एक बहुत बड़ी गलती कर दी है, उन्होंने इन सबके बैजेस चुरा लिए, जिस वजह से हम हमारा मैजिक यूज करके उन्हें ट्रैक कर सकते हैं। तो आइंस पांच छह स्क्रोल निकालता है मैजिक वाले और वो डिटेक्ट करता है कि ये लोग कहाँ पे है। उसके बाद उसको प्रॉपर लोकेशन मिल जाता है कि ये क्लेमेंटाइन और बादाम जैसी शक्ल वाला आदमी कहाँ पे है निफीरियर के साथ। तो वो निकल लेता है उनको पकड़ने के लिए। जैसे ही वो गेट के पास पहुंचता है तो देखता है कि गेट के सामने जो सोल्जर्स रहते हैं वो लोग बच के भागते रहते हैं, क्योंकि उनके ठीक पीछे होती है एक अनडेड की आर्मी। तो आइंस उनसे कहता है तुम लोग टेंशन मत लो, मैं जाके इन्हें खत्म कर दूंगा। आइंस उनसे बात करता ही रहता है कि तभी एक गोलम टाइप एनिमी उनके ऊपर हमला करता है। तो आइंस अपना स्वॉर्ड निकालता है और एक सिंगल स्विंग में उस बंदे को मार देता है। उसके बाद आइंस, नाबेर और उनका हैमस्टर जिसका नाम उसने रखा होता है हुमुस के, वो लोग जंप मार के जाते हैं वॉल के उस तरफ और एक एक करके सारे अनडेड्स को मारना शुरू करते हैं। आइंस अच्छे खासे अनडेड्स को मार चुका होता है, लेकिन वो देखता है कि अनडेड्स रुकते ही नहीं है, तो वो खुद दो लोग को समन करता है। एक होता है जैक द रीपर और एक होता है बोन स्मैशर, या फिर इसका नाम था बोन कलेक्टर। वेल ये दोनों आके फटाफट सारे अनडेड्स को मारना शुरू कर देते हैं। उसके बाद आइंस पहुंचता है बादाम वाले बंदे के पास और उसको बोलता है कि तुमने उस लड़के को कहां छुपा के रखा है, उसे मेरे पास भेज दो। और तभी ही मेंढक जैसी शक्ल वाली क्लेमेंटाइन वहां पे आती है और हंसने लगती है, कहती है क्या तुम तुम्हारे दोस्तों का बदला लेने आए हो मुझसे? तो वो कहता है नहीं, मैं तो सिर्फ उन्हें जानता था, लेकिन मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुमने उसे मार दिया, पर हाँ तुमने उन लोग को मारा, उससे तुमने मेरे प्लान्स में दखल अंदाजी की है और इस वजह से अब तुम मेरी दुश्मन हो। ऐसा बोल के आइंस क्लेमेंटाइन को लेके जाता है एक ओपन एरिया में उससे लड़ने के लिए और नाबेर को कहता है कि नाबेर तुम ये बादाम जैसी शक्ल वाले बंदे से लड़ो। और फिर इस तरफ नाबेर इलेक्ट्रोस्पीयर करके एक स्पेल यूज करती है और बादाम वाले आदमी के सारे साथियों को एक साथ खत्म कर देती है। और तभी ही बादाम वाला आदमी अपना एक स्पेशल मूव यूज करता है नाबेर के ऊपर। वो एक स्केलेटन ड्रैगन को समन करता है, जो कि असल में कहा जाता है कि ये ड्रैगन के ऊपर कोई भी मैजिक काम नहीं कर सकता। तो ये कहता है कि अब तो तुम कुछ नहीं कर सकती, तुम्हारा मैजिक इसके ऊपर नाकामयाब होने वाला है। तो तभी नाबेर कहती है ठीक है मैं अपना फिजिकल स्ट्रेंथ यूज करूंगी, और नाबेर अपना एक तलवार निकालती है जो कि असल में खंजर टाइप का होता है और ड्रैगन के ऊपर हमला करती है। ये देख के बादाम टेंशन में आ जाता है, बोलता है कि तुम क्या हो, तुम्हारे पास इतनी ताकत कैसे है। फिर बादाम उसके हाथ में जो ऑर्ब होता है उसको यूज़ करके ड्रैगन को वापस से हील करता है। नाबेर फिर से उस पर हमला करती है तो बादाम बोलता है, रुक जाओ, अब मैं तुम्हें मेरी पूरी पावर दिखाऊँगा। और वो अपनी सारी ताकत एक साथ यूज़ करता है और एक और ड्रैगन को समन करता है। वेल दूसरी तरफ़ क्लेमेंटाइन और आइंस लड़ते रहते हैं। यहाँ पे क्लेमेंटाइन बोलती है कि तुम्हारे दोस्तों को मारने के बाद मैंने उनके बैचेस को अपने कपड़े पे लगा दिया है और वो आइंस के साथ मज़ाक करती रहती है। उसे लगता है कि आइंस में कोई ताकत नहीं है। वो एक एक मैजिकल मूव्स यूज़ करती है, फ़िज़िकल एनहांसमेंट यूज़ करती है और आइंस के ऊपर हमला करती रहती है। थोड़े हमले करने के बाद वो कहती है कि आइंस को कि तुम्हारे ऊपर कोई मेरे हमले का असर क्यों नहीं हो रहा है? लगता है तुम्हारा आर्मर बहुत स्ट्रांग है। और आइंस उससे कहता है, तुमसे लड़ लड़ के मुझे बहुत कुछ सीखने को मिल गया कि फ़िज़िकल कॉम्बैट, मेली कॉम्बैट कैसे करते हैं। ये सब सुन के क्लेमेंटाइन कहती है कि तुम्हें मेली कॉम्बैट के बारे में पता भी नहीं है, क्या तुम एक रूकी हो क्या? फिर आइंस बोलता है, चलो मैंने बहुत कुछ सीख लिया तुमसे, अब टाइम है इस सबको खत्म करने का। फिर आइंस खड़ा होता है एकदम जोश में और ज़ोर से चिल्लाए कहता है, नाबेर गम्मा, अब तुम इनको दिखाओ नाजरी की ताकत। और ऐसा सुनने के बाद नाबेर अपने प्रॉपर मेड वाले फॉर्म में आती है और फटाक से खेल खत्म करने का शुरू कर देती है। वो बादाम को कहती है कि बादाम तुम्हारा खेल खत्म हो गया अभी। वो फटाक से टेलीपोर्ट होती है और बादाम के पीछे जाके उसको खंजर से भोग देती है। कहती है कि देखो मैं तुम्हें एक झटके में मार सकती हूँ। फिर वो वापस से टेलीपोर्ट होती है और उसके दोनों ड्रैगन्स को खत्म कर देती है एक ही मैजिक यूज़ करके। वो कहती है कि ये जो ड्रैगन्स है ये सिर्फ़ लेवल सिक्स तक के मैजिक को काउंटर कर सकते हैं, लेकिन मैं लेवल सिक्स के ऊपर का मैजिक भी यूज़ कर सकती हूँ। तो फटाक से मैजिक यूज़ करती है और उन दोनों ड्रैगन्स को खत्म कर देती है। ये देख के बादाम एकदम डर जाता है। वो बोलता है कि तुम्हारे पास इतनी पावर कहाँ से आई? लेवल सिक्स के ऊपर का पावर तो भगवान भी यूज़ नहीं कर सकते। तो नाबेर कहती है कि मुझे जिसने बनाया है वो लोग भगवान से भी ऊपर है। ऐसा कहने के बाद नाबेर वो बादाम को भी खत्म कर देती है। इस तरफ़ आइंस की आँखों में ये मेंढक वाली बंदी ने दो खंजर भोग दिए रहते हैं और वो कहती है कि तुम्हारे ऊपर कुछ असर क्यों नहीं हो रहा है। तभी आइंस अपने प्रॉपर फॉर्म में आता है और इसे पकड़ लेता है और कहता है कि देखो मैं एक अनडेड हूँ। ऐसा कहने के बाद आइंस धीरे धीरे अपनी मुट्ठी को बंद करता है और उसे दबाने लगता है। वो कहता है कि तुमने तुम्हारा टाइम लेके मेरे साथियों को मारा था ना, अब मैं भी अपना टाइम लेके तुम्हें मारूँगा। क्लेमेंटाइन छटपटाती रहती है आइंस के हाथ में, कहती है कि मुझे छोड़ दे, मैं तुझे मार दूँगी, मुझे तुझे मार दूँगी, लेकिन वो कुछ कर नहीं पाती है और आइंस आराम से अपना टाइम लेके इसे खत्म कर देता है। यहाँ पे मैं आप लोग को एक चीज़ याद देना चाहता हूँ कि ये एनिमे का जो मेन कैरेक्टर है वो असल में विलन है और यहाँ पे ये चीज़ हम अच्छे से देख भी सकते हैं। फिर उसे खत्म करने के बाद आइंस और नाबेर अपनी जगह पे वापस जाना शुरू करते हैं और तभी ही होमुस्के भी वहाँ पे आ जाता है। इसके बाद आइंस वो रूम में घुसता है और जाके इन्फीरियर को बचा लेता है। वो उसके ऊपर एक मैजिक यूज़ करता है और बोलता है कि मैं तुम्हारे अंधेपन का इलाज कर दूँगा और फिर वो निफीरियर को वहाँ से लेके बाहर निकलता है। वेल फिर अगले सीन में हमें दिखाते हैं कि आइंस का लेवल अप हो गया रहता है और उसका बैच ब्रॉन्ज बैच से चेंज होके एक ब्लूइश कलर का बैच बन जाता है और तभी उसको उसके नाजारिक से एक कॉल आता है और उसमें वो लोग कहते हैं कि शेल्टियर ब्लड फॉलन ने हमें धोखा दे दिया है और शेल्टर वही लड़की है जो कि इनके फ्लोर वन टू थ्री की गार्डियन थी। तो अब बहुत मजा आने वाला है आगे वाले एपिसोड में, हम जानेंगे कि शेल्टर ने धोखा क्यों दिया और कैसे दिया। वेल, आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो देख के मजा आया होगा। अगर आपको मजा आया तो प्लीज लाइक करें वीडियो को, सब्सक्राइब करें चैनल को अगर आप नए हो चैनल पे तो, और कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और उसके साथ साथ आप मुझे दूसरे एनिमे का भी रिकमेंडेशन दे सकते हो कि मुझे कौन सा एनिमे कवर करना चाहिए चैनल पे। मैं इसका थर्ड पार्ट बहुत जल्दी बनाने वाला हूँ, तो उसके लिए सब्सक्राइब तो जरूर करना। और आज के लिए मेरी तरफ से बस इतना ही। मेरा नाम है sasbekt और मैं बात करूंगा आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।